जय हिंद। हमने अनुदान देख लिया है। अब अनुदान में एक बहुत बड़ा पॉइंट आता है कि अनुदान जब संसद को, संसद पारित करती है कि आप इस अनुदान का उपयोग करिए, आप इन अनुदानों का प्रयोग कौन करता है? विभाग और मंत्रालय करते हैं, है ना। हमारे यहाँ पर लगभग 45 प्लस या 50 प्लस क्या है मंत्रालय आपको देखने मिल जाएंगे और 85 प्लस आपको विभाग देखने मिल जाएंगे। अब इन विभागों को, इन विभागों ने बोला कि हमें इतना इतना फंड चाहिए इस काम को करने के लिए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, फंड्स दे दिया गया उनको। उस फंड्स को किस में रखकर, viniyog vidheyak में रखकर मतदान करवाकर क्या कर दिया गया, एक्सेप्ट करके उन्हें दे दिया गया। अब फंड देने के बाद बहुत सी चीजें और बहुत से सवाल सामने आते हैं। पहला कि क्या जो फंड मांगा गया था वो उचित है या नहीं। तो हमने देखा ये जो पहला सवाल है कि जो फंड मांगा गया वो उचित है या नहीं, ये कटौती प्रस्ताव के जरिए इसको आकलन कर दिया जाता है कि कम देना है या ज्यादा देना है या फिर उसमें कुछ कटौती करनी है। तो हमने तीन प्रकार की उसमें कटौतियां देखी थी, नीतिगत, अर्थगत और सांकेतिक। तो कटौती, दूसरा रीजन ये होता है कि जो फंड मांगा गया है मान लेते हैं वो वैलिड है, उस काम में उतना ही फंड यूज होना है, तो क्या उस फंड का उपयोग सही तरीके से किया जा रहा है या नहीं। अर्थात जिस काम के लिए वो फंड्स या जो अनुदान दिया गया है वो अनुदान उसी स्थान पर सही तरीके से उपयोग की जा रहे हैं या नहीं। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। आपने बोला कि हमें चार वर्षों के लिए इस योजना को चलाने के लिए या चार वर्षों के लिए इस डेवलपमेंट को करने के लिए क्या चाहिए, अनुदान चाहिए। संसद ने आपको क्या दिया, अनुदान दिया, परंतु आपने उस काम की स्पीड को इतना धीमा रखा कि वो चार वर्ष में पूरा ना होकर अब उसमें लगेंगे छह वर्ष। कितने? छह वर्ष। अब अनुमानित जो अनुदान था वो था कितना, चार वर्ष के लिए, और चार वर्ष की समाप्ति के पश्चात आप कहते हैं कि हमारे पास अनुदान की क्या हो चुकी है, कमी, तो अब हमें और क्या चाहिए, अतिरिक्त अनुदान चाहिए। तो इसमें दो चीजें देखी जाती हैं कि जो काम की रफ्तार को आपने बढ़ाया तो क्या वो सही थी, क्या वो वैलिड थी, क्या वाकई में काम उतनी ही स्पीड से हो सकता था, या आपने जानबूझकर उस काम को इतना स्लो आगे बढ़ाया कि उसमें समय लगे और उसमें अतिरिक्त अनुदान लेना पड़े, या फिर अतिरिक्त अनुदान क्या होता है, एक तरीके से इसमें भ्रष्टाचार भी होता है, है ना, कि कामों को लंबा खींचना या किसी चीज की खरीदी को, अब जैसे कि मार्केट रेट चल रहा है किसी चीज का सौ रुपया, परंतु मंत्रालय उसे एक सौ बीस रुपया, एक सौ पच्चीस रुपया में खरीदता है, तो मंत्रालय उसको पच्चीस रुपये ज्यादा देकर खरीद रहा है। ये भार किसके ऊपर आ रहा है? ये भार उस सरकार द्वारा दिए गए अनुदान के ऊपर आ रहा है। तो अनुदान का व्यर्थ क्या किया जा रहा है, उपयोग किया जा रहा है। तो जब हमने budget पढ़ा था, तो budget जब हमने पढ़ा था तो उसमें देखा था जमा धन की उचित कस्टडी की, जब धन जमा कर दिया जाता है तो उसकी उचित कस्टडी करते हैं, और कस्टडी की जाती है तीन लोगों के द्वारा, जिसमें विधायिका के पास अधिकार केवल विनियोगों को मंजूरी देने तक सीमित नहीं है, ये उसकी क्या भी कर सकती है, जांच भी कर सकती है, और ये भी देख सकती है कि इसका इस्तेमाल सही तरीके से किया जा रहा है या नहीं। ऐसा नहीं कि विधायिका ने बोला ये पैसा ले जाओ, देख लेंगे काम होता है या नहीं होता। वो हर एक पैसे पर हिसाब रखती है कि जो एक एक पैसा हमने दिया है, क्योंकि वो पैसा किसका है, वो पैसा टैक्स पेयर्स का है, जनता का है, वो ऋण द्वारा, इंटरेस्ट द्वारा, टैक्सेस के द्वारा, डायरेक्ट टैक्सेस, इनडायरेक्ट टैक्सेस के द्वारा हमसे प्राप्त किया गया है और हमारा पैसा हमारे ही लोक कल्याण में लगाया जा रहा है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या वो पैसा उचित स्थान पर लग रहा है या नहीं। इसके बजाय कि जिन उद्देश्यों के लिए विनियोगों को मंजूरी मिली है उसी तय सीमा के तहत उसका क्या हो रहा है, इस्तेमाल हो रहा है, ये देखने के लिए तीन आपकी संस्थानें हैं, जिसमें सबसे पहले आपकी स्वयं कौन, संसद या स्टेट में हम बोल सकते हैं उसे विधानसभा। तो संसद और विधानसभा नियम और कानून के जरिए उस पर निगरानी रख सकती है। इसके बाद है आपके यहाँ पर सीएजी। सीएजी हमारे यहाँ सबसे बड़ा ऑडिट अधिकारी है, controller auditor general of India. इनका काम है देखना कि ऑडिट करना, सही मायने में जो बही खाता बनता है लास्ट में, हिसाब किताब, कितना आया कितना गया और कहाँ कहाँ कितना उपयोग हुआ, ये कौन देखते हैं, सीएजी देखते हैं। इन सब के अलावा Parliamentary committees होती हैं जो सबसे मुख्य रूप से काम करती हैं। सीएजी भी जिनके साथ मिलकर काम करता है वो होती हैं आपकी संसदीय समितियां। क्या होती हैं? संसदीय समितियां। संसदीय समिति में एक समिति होती है लोक लेखा समिति। इस लोक लेखा समिति के मित्र के रूप में काम करता है आपका स्वयं कौन, सीएजी। सीएजी को हिंदी में क्या कहते हैं? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। सीएजी आपको देखने मिलेंगे आर्टिकल नंबर 148 से लेकर 151 तक आपको सीएजी देखने मिलेंगे। अब हमें आज पढ़नी है ये संसदीय विधायी समितियां, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब ये कितनी होती है? तो ये तीन होती हैं। कितनी? तीन प्रकार की संसदीय समितियां Parliamentary committees होती हैं, जिसमें सबसे पहला नाम है क्या? prakkalan samiti या anumaan samiti, अर्थात estimate committee. पहला नाम क्या है? प्राक्कलन। दूसरा नाम आपका अर्थात पब्लिक अकाउंटिंग कमेटी या पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। तीसरे हैं आपके सरकारी उपक्रमों संबंधी समिति अर्थात पब्लिक अंडरटेकिंग कमिटीज। अच्छा, इनका जो नाम है ना वही इनका अर्थ है। अभी जब आप पढ़ेंगे इन डिटेल में तो आप समझ जाएंगे कि एक्चुअल में ये क्या है, जो लिखा हुआ है वही ये काम करती है। पर इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये नहीं है कि करती क्या है, ये तो आपको पता चल जाएगा। इंपॉर्टेंट यहाँ ये है कि इनमें मेंबर्स कौन होते हैं। सवाल पूछा जाता है कि इसमें कितने मेंबर्स हैं, लोक लेखा में कितने मेंबर्स हैं, या फिर आपके सरकारी उपक्रमों की समिति में कितने मेंबर्स हैं। अच्छा, मेंबर्स तो बता दिए, चलो किसी में 30 है किसी में 25 है, ये भी बता दिया। तो ये मेंबर्स आते कहाँ से? अब एक शब्द यहाँ पर है संसद। क्या है? संसद। तो ये कहना तो सही नहीं होगा कि इन तीनों समितियों में केवल किसी एक सदन के सदस्य होंगे, या तो लोकसभा के या तो, तो इन समितियों में कुछ समितियां ऐसी हैं जिसमें केवल लोकसभा के सदस्य मिलेंगे आपको, और कुछ समितियां ऐसी जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों। तो आपको दो चीजें पता होनी चाहिए Parliamentary committees के बारे में। पहली चीज ये पता होनी चाहिए कि इसमें सदस्य कितने होते हैं और वो सदस्य कहाँ से आते हैं, और दूसरा कि ये समितियों का काम क्या है। बस क्लियर है। इनका मुख्य काम तो आपको पता है क्या करना, जो हमारे budget में क्या दिया गया, अनुदान दिया गया, उसकी देखरेख करना और उस पर क्या करना, निगरानी रखना। अब हम बढ़ते हैं पहली समिति की ओर। पहली समिति कौन सी है हमारी? prakkalan samiti। prakkalan samiti क्या है? prakkalan samiti अर्थात estimate committee. देखिए, prakkalan samiti संसदीय समिति होती है। इस समिति का काम केंद्र सरकार के budget अनुमानों की जांच करना है। ये budget अनुमान क्या होता है, अब आप बता दो मुझे, क्या होता है budget अनुमान? कितना खर्च होने वाला है इसकी जांच करना, या कितना राजस्व के रूप में अनुमान होता क्या है, एस्टीमेट बनाना। मैंने आपसे बोला कि एक पार्टी करनी है, बर्थडे पार्टी करनी है, तब उसमें बलून का खर्चा कितना आएगा, उसमें केक का खर्चा, डेकोरेशन का खर्चा, नाश्ते प्लेट वगैरह लगाने, लगाने के खर्चे के, ये क्या बनाते हैं हम? हम एस्टीमेट बनाते हैं ना। और एस्टीमेट जब आप बनाकर मेरे पास लाओगे तो उस एस्टीमेट की जांच करना कि वो उसमें लिखी हर एक बात सही है कि नहीं, कहीं आपने 500 के केक को 5000 का केक तो नहीं बना दिया, है ना। तो ये एस्टीमेट की जांच करना मतलब अनुमानों की जांच करने का काम कौन करता है? तो हमें ये पता चला कि आप हर बार कहते हैं कि अनुदान आता है, अनुदान अपनी अनुदान की गुजारिशें की जाती हैं मंत्रालयों के द्वारा कि हमें इतना अनुदान चाहिए, परंतु बीच में रहकर उस अनुदान की जांच कौन करता है, उस अनुमानों की जांच कौन करता है? तो कौन करता है? अनुदान की जांच नहीं, एक्चुअल में अनुमान की जांच कौन करता है? prakkalan samiti करती है। अब इस समिति में याद रखना केवल किसके सदस्य होते हैं? लो, ये ही बस समिति है जिसमें आपको केवल और केवल लोकसभा के सदस्य मिलेंगे, बाकी दो समितियों में लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य मिलेंगे। तो अभी इस चीज को याद कर लो आप लोग कि इकलौती समिति जिसमें पूरे के पूरे मेंबर्स लोकसभा के होते हैं वो कौन सी समिति है? prakkalan samiti, estimate committee. कितने सदस्य? 30 सदस्य होते हैं। इससे पहले यह समिति अलग-अलग मंत्रालय विभागों द्वारा खर्च के प्रस्तावित अनुमान, प्रस्तावित अनुमान मतलब जो मंत्रालय संसद के पास या वित्त मंत्रालय के पास अपने अनुमानित budget भेजते हैं कि हमें खर्च इतना बैठेगा, उसका अनुमान ये है, तो इतना फंड्स आप हमको दीजिए। तो पहले क्या करती थी ये समिति कि इन अलग-अलग मंत्रालय और विभागों के जो प्रस्तावित अनुमान थे इनकी क्या करती थी, जांच करती थी। परंतु बाद में 1993 के बाद ये वाला जो काम है विभागों से संबंधित स्थायी समितियां करने लगी। किन विभागों से संबंधित? अब कोई मंत्रालय है तो उस मंत्रालय का जो विभाग है वही क्या देखता था, प्रस्तावित। समझना, पहले जो पूरे आपके मंत्रालय और विभाग जो अनुमान देते थे उन अनुमानों की जांच कौन करता था? prakkalan samiti। बाद में prakkalan samiti के कार्यों को सीमित किया गया और जो काम prakkalan samiti करती थी वो उसी मंत्रालय के विभागों के अंतर्गत दे दिया गया कि उसी के अंतर्गत जो विभाग होंगे वो क्या करेंगे, इन अनुमानों की जांच। तो prakkalan samiti फिर क्या करेगा?
prakkalan samiti को कुछ सरकारी संगठनों के कामकाज की जांच करने के लिए क्या कर दिया गया, छोड़ दिया गया। अब वो सरकारी संगठन वो होंगे जो संसद निर्धारित करेगी। ये अब anumaan samiti क्या क्या काम करती है, anumaan samiti मतलब prakkalan samiti क्या क्या काम करती है देखते हैं। ये रिपोर्ट करना कि कौन से सुझावों से अर्थव्यवस्था, संगठन में सुधार, दक्षता, प्रशासनिक सुधार हो सकता है, ये वो सुझाव होते हैं जो नीतियों के अनुरूप होते हैं। प्रशासन में सुधार और खर्च पर लगाम लगाने के लिए वैकल्पिक नीतियों को लेकर क्या करना, सुझाव देना। आप समझ रहे हैं, जो समिति बनाई गई थी अनुमानों की जांच करने के लिए, वो समितियां अब संगठन में कार्य को बेहतर बनाने का काम कर रही है। संगठन अर्थात आप कह सकते हैं संसद में जो संगठन कार्यपालिका के रूप में काम कर रहा है या डेवलपमेंट के रूप में काम कर रहा है, डेवलपमेंट के लिए काम कर रहा है, उसको क्या करना, एक तरीके से नीतियों में उसकी सुधार करवाना और उसको मार्गदर्शन देने का काम करना। यह जांचने की जिम्मेदारी कि क्या अनुमानों में तय नीति के मुताबिक पैसों का सही तरीके से निर्धारण किया गया है या नहीं। इस लाइन का मतलब क्या हुआ बताएगा कोई मुझे? ये तीसरी लाइन का मतलब, यह जांचने की जिम्मेदारी कि क्या अनुमानों में तय नीति के मुताबिक पैसों का उपयोग, कि जो मंत्रालय विभागों ने आपसे फंड्स लिए, अनुदान की मांग की थी जिन नीतियों के तहत कि इस प्रकार से इस फंड का यहाँ यहाँ पर इतना उपयोग किया जाएगा, तो इस सारी प्रोसेस पर निगरानी रखना और सही तरीके से हो रही है या अनुमान का जो उप, और अनुमान जो उन्होंने भेजा है वो कितना अनुमानित रूप से कार्यरत रहेगा, ये चीज की जांच करना कौन करता है, prakkalan samiti करती है। संसद में प्रस्तुत होने वाले प्रस्तावों पर क्या अनुदान, अनुमानों पर क्या देना, सुझाव देना। ये समिति पूरे वित्तीय वर्ष में समय समय पर अनुमानों की क्या करती है, घूम फिरकर prakkalan samiti करती क्या है, अनुमानों की जांच करती है और सदन में जांच के रूप में क्या रखती है, अपनी रिपोर्ट रखती है। किसी एक वित्तीय वर्ष के पूरे अनुमानों की जांच करने के लिए समिति बाध्य नहीं है। जरूरी नहीं है कि वो उस वित्तीय वर्ष, हो सकता है उससे पहले वाले वित्तीय वर्ष की भी वो जांच कर सकती है, हो सकता है उससे तीन वर्ष पहले की भी वो क्या कर सकती है। आप उसे बाध्यकारी नहीं बना सकते कि वो केवल उस वित्तीय वर्ष की ही क्या करे, जांच करे। यहां तक कि वित्तीय वर्ष ना भी हो तो भी वो अर्धवार्षिक की भी क्या कर सकती है, जांच कर सकती है। अनुदान की मांगों पर अंतिम रूप से मतदान किया जा सकता है, भले ही समिति ने कोई रिपोर्ट दी हो या नहीं। अब इससे एक चीज और समझ में आती है कि prakkalan samiti द्वारा दी गई रिपोर्ट कहीं से भी बाध्यकारी नहीं है, क्योंकि अगर prakkalan samiti ने अनुमान मांगा गया हर तरीके से, संसद ने उसे निम्न क्षेत्र के काम दिए कि अनुमान की नीतियों की जांच करो, इसमें कोई सुधार हो सकता है तो बताओ, और देखो कि जो जिस नीतियों के तहत अनुमान मांग, अनुदान हमसे मांगा गया है, जो अनुमानित अनुदान है वो सही तरीके से है या नहीं। अब मान लो इन्होंने रिपोर्ट ही नहीं दे पाई, रिपोर्ट इन्होंने नहीं दे पाई। और अब क्या प्रस्तावित हो चुका है आपका viniyog vidheyak. फंड्स निकालने के लिए क्या यूज होता है? viniyog vidheyak. तो जरूरी नहीं है कि जब ये रिपोर्ट देंगे तभी viniyog vidheyak आएगा, ये दे देंगे तो भी ठीक, इन्होंने नहीं दिया तो भी ठीक। तो एक तरीके से जो budget आपका बनाया जाता है और जो विभिन्न मंत्रालय आपके विभाग आपको क्या भेजते हैं, अपनी मांगे भेजते हैं, अनुदान मांगे, उन अनुमानों की, उन मांगों के अनुमानों की क्या करना, जांच करने का काम कौन करता है? prakkalan samiti करती है। कितने सदस्य होते हैं? 30 सदस्य होते हैं। कहाँ से आते हैं? लोकसभा से आते हैं। तो इन्होंने करी अनुमान की जांच। दूसरी समिति आपकी कौन सी है? लोक लेखा समिति, ठीक है। अच्छा, लोक लेखा समिति की एक बहुत अच्छी बात यह है कि ये सीएजी इसके साथ मिलकर क्या करता है? अच्छा, क्यों करते हैं सीएजी लोक लेखा समिति के साथ मिलकर काम? लेखा जोखा, देखो नाम से तो एक चीज है लेखा जोखा, चलो ठीक है, इसलिए क्योंकि सीओ सीएजी की रिपोर्ट की जो जांच है वो कौन करता है? लेखा जोखा कौन रखता है? सीएजी। और सीएजी ने जो लेखा जोखा रखा है उस लेखा जोखा की जांच कौन करती है? लोक लेखा समिति करती है। इसलिए क्या होता है कि जब भी सीएजी को बुलाया जाता है कि ये चीज समझाओ ये कैसे हुई, तो सीएजी आते हैं और समझाते हैं। जब भी उनसे प्रश्न किया जाता है कि हमें ये समझ में नहीं आया, इसे समझाइए, समिति पूछती है, तो सीएजी को वो चीज़ उन्हें आकर समझानी पड़ती है। इसीलिए बोला जाता है कि सीएजी लोक लेखा समिति के मित्र के रूप में क्या करता है, काम करता है। क्योंकि रिपोर्ट किसकी है? सीएजी की है। जब तक सीएजी बाजू में बैठे नहीं होंगे तब तक उस रिपोर्ट में आने वाले प्रश्नों का उत्तर उनको नहीं मिल पाएगा, इसलिए इसमें सीएजी का रोल रहता है। देखो, लोक लेखा समिति में कितने सदस्य? 22 सदस्य। प्राक्कलन में कितने थे? इस 22 सदस्य में से आपके 15 सदस्य कहां से आते हैं? लोकसभा से आते हैं। बचे कितने? 7 सदस्य। 7 सदस्य कहां से आते हैं? राज्यसभा से। अर्थात इसमें दोनों ही सदनों के सदस्य बैठते हैं। यह उन संसदीय समितियों में से एक है जो कैग की सालाना पब्लिक अकाउंट रिपोर्ट्स की क्या करती है, जांच करती है, जिसे राष्ट्रपति भारत की संसद के समक्ष। आप सभी को पता होगा कि हमारे जो सीएजी होते हैं ये वर्ष में क्या देते हैं, एक बार अपनी रिपोर्ट देते हैं। हालांकि अगर राष्ट्रपति चाहें तो वर्ष के बीच में भी इनसे रिपोर्ट की डिमांड कर सकते हैं। ये जो रिपोर्ट है ये किसे देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं। और राष्ट्रपति इसे कहाँ रखते हैं? सदन के समक्ष रखते हैं। इस रिपोर्ट की जांच होना भी जरूरी है। कैसे मान लें कि सीएजी ने जो जो लिखा वो भी सही है? हमारे यहाँ तो हर चीज की जांच करने के लिए कोई ना कोई बैठा हुआ है। बस आपको इतना याद रखना है लोक लेखा समिति में, क्योंकि लेखा जोखा देश का कौन रखता है, पब्लिक संसद की खर्चों का कौन रखता है? सीएजी। तो सीएजी की रिपोर्ट की भी जांच होनी चाहिए, पब्लिक अकाउंट्स की भी जांच होनी चाहिए। तो पब्लिक अकाउंट्स या सीएजी रिपोर्ट की जांच कौन करता है? लोक लेखा समिति करती है। अब तीन प्रकार के अकाउंट्स होते हैं, ये मैं आपको सीएजी में पढ़ाऊंगा, बस आप याद रखिएगा। सीएजी द्वारा तीन प्रकार की रिपोर्टें दी जाती हैं। एक, विनियोग अकाउंट्स पर ऑडिट रिपोर्ट। विनियोग अकाउंट मतलब हाँ रहने दो बेटा। फाइनेंस अकाउंट्स पर ऑडिट रिपोर्ट, और तीसरा सार्वजनिक उपक्रम पर ऑडिट रिपोर्ट। विनियोग अकाउंट्स अर्थात हमारे हो गए जो viniyog vidheyak के तहत आपका जो धन का लेन देन हुआ, फाइनेंस अर्थात फाइनेंस बिल के तहत हमारे जो धन का लेन देन हुआ, सार्वजनिक उपक्रम अर्थात पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में जो आपकी खर्च होते हैं या जो पैसा आता है उसका जो लेन देन, इन तीनों चीजों का लेखा जोखा कौन रखता है? सीएजी रखता है। और सीएजी जब इनका लेखा जोखा रखता है तो सीएजी इस पर अपनी वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपते हैं, और राष्ट्रपति इसके किसके समक्ष रखते हैं? सदन के समक्ष रखते हैं। और इस रिपोर्ट, इन तीन रिपोर्ट्स की जांच होती है, और ये जांच कौन करती है? लोक लेखा समिति करती है। लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? बाईस सदस्य होते हैं। पंद्रह कहाँ से और दो कहाँ से? सात। सात कहाँ से? राज्यसभा से। क्लियर है? वहां कितने थे? तीस। कहाँ से थे? वो क्या कर रही थी समिति? prakkalan samiti अनुमानों की जांच करती है। अच्छा, ये अनुमान शब्द अब जब भी आएगा पता है ना, अनुमान मतलब किन चीजों के अनुमान की बात हो रही है। फिर अब आती है आपकी, अच्छा, लोक लेखा कमेटी का नाम सार्वजनिक खर्च की जांच करना है। उस सार्वजनिक खर्च की जांच ना केवल तकनीकी अनियमितताओं को देखने के लिए कानूनी और औपचारिक दृष्टिकोण के साथ साथ अर्थव्यवस्था और जरूरत के हिसाब से की जाती है। इस कोशिश का मकसद बर्बादी, किसकी बर्बादी? नुकसान, भ्रष्टाचार, फिजूल खर्ची, अनावश्यक खर्च की जानकारी को सामने लाना है। ठीक है, तो बस आप इतना रखिए, याद रखिए सीएजी की रिपोर्ट की क्या करना, जांच। और ये तो हमें भी पता है कि सारी की सारी समितियां आखिर बन क्यों रही हैं, इन्हीं चीजों की रोक के लिए तो बन रही हैं कि पैसे की बर्बादी ना हो, पैसे का नुकसान ना हो, अनुदान में भ्रष्टाचार ना हो, फिजूल खर्ची ना हो, इसी के लिए तो ये समितियां काम कर रही हैं। तीसरी समिति आपकी कौन सी? सार्वजनिक उपक्रमों की समिति, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कमेटी। ठीक है, ये तो बहुत ही आसान है। पब्लिक सेक्टर यूनिट समझते हो क्या होता है? क्या होता है पब्लिक सेक्टर यूनिट्स? पीएसयू क्या होते हैं? सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम किसे बोला जाता है? थोड़ा सा अच्छा जवाब देना है ना, ऐसा नहीं कि सरकार की जो कंपनी है उसको बोलते हैं पब्लिक सेक्टर यूनिट्स। किसे बोलते पब्लिक सेक्टर यूनिट्स? पीएसयू किसे बोला जाता है? प्राइवेट कंपनीज किसे बोला जाता है? किसे? निजी व्यक्ति द्वारा संचालित, ये सिर्फ जिसमें गवर्नमेंट का कोई ऐसा, ये पक्का सही जवाब है, सोच लो, फिर से जवाब दे लो आप लोग। देखो मान लो एक कंपनी है जिसके 100% शेयर है, ठीक है, आप बोल रहे हो जिसके जो निजी व्यक्ति की होती है, ठीक है। अब इस कंपनी के 80% शेयर किसी प्राइवेट व्यक्ति के पास है और 20% शेयर इसके गवर्नमेंट के पास है या गवर्नमेंट की किसी कंपनी के पास है, ठीक है। अब आप कह रहे हो जो पूरी की पूरी प्राइवेट व्यक्ति की होती है, तो ये कंपनी प्राइवेट है या सरकारी है? क्यों? क्योंकि मेजर स्टेक्स किसके पास है, भले ही गवर्नमेंट की कंपनी उसमें इन्वेस्ट करके रखा हुआ है। और यही चीज़ को अगर मैं पलट दूं, मैं गवर्नमेंट को 80% दे दूं और प्राइवेट को 20% दे दूं, तो अब ये क्या है? अब ये पीएसयू है, अब ये पब्लिक सेक्टर यूनिट्स है। किसी भी कंपनी में 50% से ज़्यादा शेयर्स जिसके पास होते हैं वो उसका क्या होता है? मालिक होता है, मालिक माना जाता है वो उसका। तो गवर्नमेंट की वो पब्लिक सेक्टर यूनिट जिसके 50% से ज़्यादा शेयर्स किसके पास है? भारत सरकार के पास है, उसे क्या बोला जाता है? जल्दी से कोई कंपनियों के मुझे एग्जाम्पल भी बता दो आप लोग। भेल, सेल, गेल, एनटीपीसी, ओआईएल, ओएनजीसी और रिलायंस। रिलायंस नहीं ना, रिलायंस नहीं। रिलायंस कंपनी कैसी कंपनी है? प्राइवेट कंपनी है। तो पब्लिक सेक्टर यूनिट क्लियर है। अब पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में क्या होता है वो देखो। सबसे पहले ये देखो कि इसमें सदस्य कितने हैं, कितने हैं? 15 कहाँ से आए, 7 कहाँ से आए? सिंपल है, अर्थात लोक लेखा समिति और सरकारी उपक्रमों की समिति में सेम मेंबर्स होते हैं, 22-22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा से आते हैं और 7 कहाँ से आते हैं? पर आपकी एक समिति जिसमें 30 के 30 मेंबर्स कहाँ से आते हैं? लोकसभा से। कौन सी है? prakkalan samiti, या उसे और क्या बोलते हैं? anumaan samiti. ठीक है, ये समिति भारतीय संविधान के तहत बनने वाली संसद की स्थायी समितियों में से एक है, जिसे सार्वजनिक उपक्रमों पर संसदीय नियंत्रण का विस्तार करने के लिए पेश किया जाता है। अर्थात पीएसयू पर किसका नियंत्रण रखना? हमारी संसद का, क्योंकि पीएसयू हमारे भारत सरकार की प्रॉपर्टी होती है, एसेट होता है। ये पब्लिक सेक्टर यूनिट के खातों की क्या करता है? जांच करता है। अर्थात अभी जो इतने सारे एग्जाम्पल्स हमने देखे ना, इनके खातों की क्या करना? Bharat heavy electrical limited, steel authority of India limited, ये क्या है? Gas authority of India limited, oil India limited, ONGC का भी बता दो, ऑयल एंड Natural gas corporation. तो इन सब के खातों की क्या करना, जांच करना, ताकि उनके बिजनेस की विश्वसनीयता, कार्यक्षमता की क्या की जा सके, जांच की जा सके। अर्थात जो ये कंपनी लेन देन कर रही है इस पर विश्वसनीयता बनी रहे और उसका डेटा किसके पास रहे, गवर्नमेंट के पास रहे। ये पब्लिक सेक्टर यूनिट पर बनने वाली सीएजी की रिपोर्ट की क्या करते हैं। अच्छा, एक चीज देखना, वो जो थी आपकी लोक लेखा समिति, वो तीन रिपोर्ट्स पर जांच कर रही थी, विनियोग पर भी, पब्लिक अकाउंट्स पर भी और पब्लिक सेक्टर यूनिट्स पर भी। परंतु ये केवल किस पर करती है, पब्लिक सेक्टर यूनिट पर जो सीएजी की रिपोर्ट बनती है उसकी क्या करती है, जांच करती है। इन पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के संबंध में लोकसभा अध्यक्ष द्वारा सौंपे गए कामों को भी ये क्या कर सकते हैं, अर्थात लोकसभा अध्यक्ष पब्लिक सेक्टर यूनिट्स पर कोई अधिक काम इन्हें सौंपते हैं तो वो भी ये समिति करती है। तो कुछ नहीं था इन तीन समितियों में, है बहुत सरल, आपको केवल समझने वाली चीजें हैं कि तीन समितियां हैं। पहली कौन सी आपकी prakkalan samiti है, दूसरी लोक लेखा समिति, तीसरी, हिंदी में बोल लो बेटा, इंग्लिश तो मुझे समझ ही नहीं आती, सरकारी उपक्रमों की समिति। अब बहुत ज़्यादा इसमें पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ मुझे सरल शब्दों में बता दीजिए prakkalan samiti का काम क्या है। अनुमानों की जांच करना, बिल्कुल सही, ठीक है। लोक लेखा समिति सीएजी की कितनी रिपोर्ट्स, तीन रिपोर्ट्स, बिल्कुल सही। सीएजी की तीन रिपोर्ट्स की जांच करना। और अंतिम हमारी आती है सरकारी उपक्रमों की समिति। ये क्या करती है, सबसे पहले पीएसयू के खातों की जांच करना, पहला काम तो इनका यही है। दूसरा काम सीएजी की पीएसयू रिपोर्ट की क्या करना, जांच करना। क्लियर है ये? इसके बाद चलिए prakkalan samiti कितने सदस्य, तीस सदस्य। कहां से? लोकसभा से। पूरे के पूरे कहां से? लोकसभा से, ठीक है। लोक लेखा समिति बाईस सदस्य, पूरे लोकसभा से कितने? पंद्रह लोकसभा से, सात राज्य सभा से। यहां कितने सदस्य? बाईस सदस्य। कहां कहां से?
पंद्रह लोकसभा, सात राज्य सभा। ये मेंबर्स क्लियर हैं आपको? ये हो गई पहली, दूसरी और हमारी तीन। ये सारी की सारी तीनों समितियां कहाँ की समितियां हैं? संसदीय समितियां। क्लियर है? कहने को तो ऐसे भी समझाई जा सकती थी, पर थोड़ा फॉर्मेलिटी करनी पड़ती है ना, चमकती हुई पीपीटी, दो चार लाइनें उसमें लिखी हो तो करना पड़ता है, है ना। समझ में आ गया? lekhanudaan क्या काम करते हैं? lekhanudaan समिति सीएजी की रिपोर्ट की जांच करना, अनुमानों की जांच कौन करता है? prakkalan samiti करती है, और पब्लिक सेक्टर यूनिट्स की जांच कौन करती है? और सरल मायनों में संसद द्वारा दिए गए अनुदानों के सही उपयोग, फिजूल खर्ची से उनका बचाव, भ्रष्टाचार से उनका बचाव करना, इन ये सभी काम इन तीनों की तीनों समितियों के हैं। क्लियर है? कुछ मुश्किल है ही नहीं इसमें, सरल है एकदम, अच्छे से समझ में आ गया। अब आएगा लोक लेखा समिति में कितने सदस्य तो पता होगा आप लोगों को। लोक लेखा समिति मंत्रिमंडलीय समिति है, प्रधानमंत्री की कोई समिति है, लोकसभा की कोई समिति है, संसद की कोई समिति है। क्लियर होंगे ये सारे डाउट्स आपको? ठीक है, चलिए, जय हिंद।